तो यह हमारा करेक्टर रेडी है और इसका यूबी हमने अन्रैप कर लिया है जो कि हमारे पास यहां पर देख पाएंगे यह हमने लेयाउट सेट किया है तो यह सारा यूबी मैंने इस पर रखा है अगर आप चाहें तो एक मैथड है जिसको यूडिम बोलते हैं उसमें यह हम देखते हैं कि नहीं मेरको यह एरिया यूज़ करना यह यूज़ करना यह भी अलग-अलग यूज़ करना कि इसका logic simple है यह आप जितना भी चाहें इसको expand कर सकते हैं मतलब औहीं 01 के करख सकता हूं इसको atback मैं रख सकता हूं 4K करख सकता हूं या फिर ie 1 तो मतलब यह 1 2 3 1 2 3 मतलब 6K का ओवराल आपका टेक्चर हो जाएगा तो सबको आप अरेंज कर सकते हैं वह एक अलग मैथाड है पर मैं ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं बनाना चाहता हूं वह सबस्तेंस पेंटर में ज्यादा हेल्प करता है आपको यूबी तो आप लोगों ने देख लिया सिंपल में अरेंज्बेंट भी देख लिया अभी एकदम सिंपल में कैसे टेक्ठर करें उस तरीके का है जैसे कि हमारा रिफ्रेंस है तो इसके लिए कि आपको क्या करना है आपको जाना है इमेज के अंदर यहां पर यू वी स्नैप सॉट पर जाना है यहां से आप यह भी टू के का मैंने रखा हुआ है साथ पी एंजी सेट करके रखा हुआ है दस चोबी दस बीसाड़ तालेश 2048-2048-2048-2048 pixels तो अभी ब्राउज करेंगे कि हमारा यह जो जा रहा है कहां पर जा रहा है और जहां जाना चाहिए महीं जा रहा है तो यू बी के अंदर मैंने अल्रेडी सेव करके रखा था तो मैं इसको अपलाई कर देता हुआ है अब आते हैं हम जाने धायें फोटोशॉप ऑप्टोशॉप के अंदर आएंगे फोटोशॉप टेक्सिरिंग की स्ट्र काशापट्वर का सुप्ट्वर है अगर आप इसका का समझ गया ए आल्मोस्ट किसी भी 3D सॉप्ट्वgov में आप काम कर सकते янcken तो यह तो हमको किपना अगर ऐसा रॉंग हो जाए तो आप में यहां से जा के साइज फिर से चेंज कर सकते हैं 2048 यह हमारा 4K का सब्सक्राइब का हमारा साइज है जो कि हमने ले रखा है प्रेस पर आपके कीबोर्ड पर यहां पर लेयर मिल जाएगा आपको इस लेयर पर मैं क्या करना हूं वाइट कलर आल्ट वै की स्पेस से अभी जिनको फोटोसॉप नहीं आइडिया फोटोसॉप का तुम एक रफ रफ आइडिया बता देता हूं यह फोर ग्रांड है बैक ग्रांड है और यहां पे कुछ टूल्स है यह मूब टूल है यह सिलेक्शन करने का टूल्स है अगर आप कोई बेसिक रखा हुआ होा है शोर्स ना देखा है ने रखा हूं यह फिर करें की हमें दिखाय क्रोंब कंत्रोल करके इस बॉक्स पर क्लिक करना यहाँ जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ सेलेकशन बन जाएंगे लें घँल्बांड कर लेक्रा आप यहा नीचे रखके इस पर हम अब यह बैक्ग्राउंड का कलर फिल करना है तो कंट्रोल बैक स्पेस से आप उसको फिल कर सकते हैं तो यह हमारे पास क्या आ गया आपे सारा याँ वी हाँ आगया अब मैं लेकर आओंगा मेरा जो रिफ्रेंस मैंने लिया है उसे रिफ्रेंस को लेकर आओंगा कि सबसे पहले फेस का स्टार्ट करते हैं तो फेस खेज को ड्रैग करके मैं यहां पर रखता हूँ तो यह है इसी इमेज को मैं यूज करने वाला हूं भी आप देखो गे स्पेस बार होल्ड करके आप इसको तो इसका इधर का जो पार्ष है यह हमारे काम नहीं. सबसे पहले क्या करते हैं मैं को लेकर आते हैं तो पहलेका स्विलें क्रफ़े शीह थो मटिल कर देते हैं जो मटड़ड़ आ कजर। यहाँ सेसे ब्लस अंडर में स्धूड़ में किर्लेक्श करो लैसो टूल है इस टूल से हम मनाएंगे सेलेक्शन इस तरीके का अब यहां पर मेरा यह बेक्ग्राउंड कलर है इसके उपर मैं फिल करने वाला हूँ तो अल्ड बैक स्पेस करेंगे तो यह फिल हो गया इसे फायदा क्या हो रहा है यह आपको भी दीख रहा है इधर भी दीख रहा है दोनों Ctrl D D Selection Ctrl C Test Press करो Save on Your Computer तो हम जा रहा है Face के Source Image के अंदर है CH PhD के नाम से अब भी इसका नाम रखेंगे हम CH Beauty Beauty PhD Save इस तरीके से सब को ऐसे ऐसे करके Fill करना है आपको Cloth का जो भी है तो मैं भी Face पे फोकस रखता हूँ अब Next Step में क्या करना है जैसा ही मैंने बोला कि हम क्या करने वाले हैं इसको ये यूज करने वाले हैं तो इसके लिए हम क्या करते हैं रेक्टेंगल लेते हैं यहां पर आप यहां से भी कर सकते हो तो इसका एक ना बड़ा पैच लेता हूं 50% राइट क्लिक फैदर फैदर मतलब यह जो एजेज है इसको बलर करने के लिए यह हम कर देते हैं 10 अभी कुछ ऐसा है फैसर मेरे को लगता मूब करने की ज़़रुवत है इस सेलेक्शन को फोडस और इदर करके रखता हूँ क्योंकि यह फैदर होगा तो यहां तक हम कुलियर मिलने वाला है इसको करेंगे Ctrl-J, Ctrl-J से क्या होगा, यहाँ पर एक नया लेयर क्रियेट होगा, जिसमें वो सेलेक्शन आ जाएगा, यह इतना आ गया, अभी इसको मूब कर रहे हमको कहां, उठा के, यहाँ पर रख देना है, Ctrl-Plus, जूम करने का यहाँ पर भी आप्शन है, मूब टूल पगड़ के रखो आप, अब यह आना चाहिए, यहाँ पर, Ctrl-T करते हैं, Ctrl-Z, Ctrl-T, तो यह सेलेक्शन आ गया आपके हाँ में, अभी मैं इसको थोड़ा रोटेट करके, और इसको और पास में लाते हैं, थोड़ा सा इसको उपर की तरब, Ctrl-Hold करके आप इसको Vertically कर सकते हैं, Horizontal दोनों तरीके से आप इसको Move कर सकते हैं, अभी आप देखोगे, तो यह हमने अभी वहाँ पर प्लेस किया है, पर यह फाइनल नहीं है, यह हमारा एज कौन सा है, एक बार मैं फिल्टर कर लो, कि मेरा कौन सा एज चाहिए, फिर उसके बाद मैं Ctrl-T करके, थोड़ा समय इसको बढ़ा लेता हूं, पहले से, क्योंकि मे Ctrl-S कर दिया मैंने, अब मैं आता हूं माया में, इन सब पर एक ही Material डालना है मेरे को, ताकि एक ही बार में सारा टेक्चर हो जाए, तो यहाँ पर लेंबर्ड असाइन किया है, हमने Material Attribute में जाएंगे, और इसका नाम दे दो, CH Beauty, इससे क्या पता चलेगा, कि यह Master है हमारा, यहां चेकर जो भी आप देख रहा है, सब पर आप फाइल अटेच कर सकते हैं, कलर पर हम कलर बना रहा है, तो कलर पर ही हम क्या करेंगे, फाइल के अंदर जाएंगे, यहां से PhD लेना है, तो डेक्स्टाप पर जहां पर मैंने रखा हुआ है, इसके Face के अंदर, Source Image के अंदर यहां पर हमने PhD रखा हुआ है, यहां पर नहीं दीख रहा है, तो दीखेंगे कैसा 6 पर इसके करेंगे, यहां से यूज डिफॉल्ट हटा दें, वायर फ्रेम भी हटाएं, अब यहां से हम चेक करेंगे, कि जो हमने प्लेस किया है, वो कहां पर आ रहा है, और क्या आप छोटा मोटा, यहां से आप टेक्चर भी देख भाएंगे, तो यह है वो एरिया, जहां यह प्लेस हुआ है, थोड़ा सा यह एरिया पहले फिक्स कर देंगे, यह मेरा बॉर्डर एरिया है, तो अगर इसको देखो तो यह तीन एज है, जिसके अंदर यह लास्ट एज हमारा प्रोपर है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, अभी यहां पर जो आउट्पूट देख रहा है, यह अभी आप ऐसा बोल सकते हैं, कि एक रफ रफ है, तो यह पैंच जैसा लग रहा, फिर आते हैं हम कहां, अपने इधर, स्कॉन करो, तो यह है वो एरिया, तो फोड़ा सा और जूं करो, आप ऐसा भी कर सकते हैं, कि आप इसका टूके के जगए पे फोर के ले सकते हैं, तो फोड़ा सा और यह जो अभी आप देख रहा हैं ना, यह आपको एकदम बहुत बारीकी से मिल वालता है, एकदम नीट ए हिसाब से दोनो, साइट का ड्रॉ करेंगे, ठीक, इसके उपर मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे को पता है, कि ऐसा कुछ है, तो इसको अन करता हूँ, प्लस, यह है वो कलर, इस कलर को पिक कर लेते हैं, ब्रस लेते हैं और यहां से प्रिकर लेते हैं यह है वो कलर अब इस जगह पर जाएंगे और बैक स्पेस यह सब पर वो कलर फिल हो गया अब बीच में अपने को थोड़ा बहुत टचिंग करना पड़ेगा अब इसको मैं उपर रखता हूं तो यह जो एरिया है यह नहीं चाह हाँ इसी पर है तो इसको थोड़ा सा एरेज कर दे एरेज करने के बाद फिर थोड़ा आगे चलते हैं अभी मैं वायर मूब कर देता हूं प्लस तो जो हमने लिया है कुछ ऐसा है अभी आपको यह दिख रहा होगा कि अभी यह जो एरिया है यह डार्क डार्क वाला फील्ड दे रहा हमको तो मैं नहीं चाहता कि ऐसा कुछ हो तो मैं क्या करूंगा ब्रस लेता हूं और यह जो एरिया है इसको पकड़के इसके उपर एक लेयर लेते हैं सोरी इसके उपर कि यह सबसे टॉप में है कि इसके चले गए कंट्रोल डी करते हैं डी करने के बाद सबसे उपर एक और लेर लेते हैं वहां पर क्या करेंगे हम यह जो पैंच दिख रहा ना इस पैंच को टाना है तो पहले क्या करेंगे थोड़ा सा ओपेसिटी यह फ्लो अगर एको आप आप यहां से ब्रस सेलेक्ट कर सकते हो साइज आप चेंज कर सकते हो बहुत मामूली सा फ्लो रखें और ऑपेसिटी तक उसको बहुत इस तरीके से प्रॉपर हम ब्लेंड कर सकते हैं तो ब्लैक वाला जो पैच है वह भी साइद आप तो नहीं दिख रहा होगा अब आते हैं थोड़ा सा उपर की तरफ तो यह जो एरिया है ना यह लिप्स का एरिया है यह इसको मैं कंट्रॉल कामपी हो गया हूँ स्वारी ड्रैक करके यहां पे लेकिया हों एहां पर छोड़डो यहां लग हो तो यह से आप छोड़ हो गया वह ब्लिप्स तो कोफी करना है यह कंपी कर लिए हमने यह corner पर आप देखो अभी紧 क्ट्रोल टी करेंगे सिप राइट क्लिक करेंगे 90 डिग्री पर रोटेट होरिजोंटल कर देते हैं इस तरीके का कुछ तो यह क्या हो गया कि एक बार अभी आपको यह आउन करना पड़ेगा कि यह है हमारा कॉंपी थोड़ा सा और प्रॉपर अरेंज गर लेते हैं अब फिर से वायर रॉप कर देते हैं तो मेरे को पता है कि मैंने जो बनाया है कुछ इनको मिक्स कर लेते हैं इनको कंट्रोल ए करके एक कर देता हूं मैं यहां पर यह आ गया और यह है सबसे उपर इसको मैं लेकराता हूँ एकदम तॉप के और इनको ओपन करता हूं और वायर अभी इसको यहां रखते हैं और इसको आफ करते हैं तो करना क्या है हमको इस जगे पे ऐसा लुकेंड फिल चाहिए कैसा एसा तो यहां तो अगर आप काट के कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है दूसरा क्या है यहां पर मोड को आप अपलाई करो तो अल्मोस्त अब उसके आसपास आ जाओगे फिर उसके बाद उसको हम क्या कर सकते हैं अलग से थोड़ा सा ट्रीट कर सकते हैं तो मैं डारकन वाले मोड पर आता हूं जहां पर मेरे को लगजा कि ठीक है और फिर से ब्रस लेना है ब्रस लेके यह एरिया पकड़ो तोड़ा सा ऐसा और एक और नया लेयर यह होना चाहिए यह जो मैं टेक्निक बता रहा हूं यह गेमिंग के लिए भी यूज हो सकता है गेमिंग में ज्यादा तर ऐसे हाई रेस ट्रेक्चर बनाया जाता है और आप इसको इसा नॉर्मली भी यूज कर सकते हैं दोनों आपके पास यह भी माउस से मैं पेंट कर रहा हूं आप अगर टैबलेट यूज करेंगे तो मैं भी और अच्छा कर पाएंगे तो यह हलका सब मैंने ग्रेटियंट पेंट किया है अभी क्या करना है मैं सबको अभी नो क्या कर देता हूं इसको कंट्रोल चेस करते हैं और इसको सेव कर रहा हूं मैं एक नया कॉपी ताक कि मेरे पास एक बैक बैक अप रहे तो इसके बाद अंडर्श्कॉर जीरो वन इस ली कर देते हैं अभी क्या हो गया सब मिल गया सारे लिए रेक हो गया अब जाएंगे हम ब्लर के अंदर तो आपको इधर कहीं पर मिल जाएगा ब्लर कि डाज एंड ब्लर कि अब कि अब कि अब कि यहां यहां पर रहेगा वह सौटकट के अंदर चला गया तो यहां पर देखो ब्लर कहां पर है इस मज कि असपास होना चाहिए ब्लर टूल है यहां पर तो ब्लर टूल को लेकर हम यहां पर क्या करेंगी थोड़ा सा इसका ओपैसिटी स्ट्रेंथ कम करके रखो और यह जो एरिया है यह अभी थोड़ा सा ब्लर करना हमको यह बर्न टूल है नॉट ब्लर यह है ब्लर क्या क्या करने हम इसको फ टोड़ा थोड़ा जो एज है ना इस एज को हम क्या कर देते हैं ईसा मिक्स करके मिला देते हैं यह ठीक हो गया अब ज्यादा पार्ट को हमारा कहां का है यह स्कीन का तो मैं यहां से स्कीन लेके आता हूँ यह स्कीन का अरिया तो यही मेरे काम का है तो मैं यहां से यहां तक नोस का अरिया पहले लेके आता हूँ काम करते हैं इसको हम ना यहां से लेके यहां तक कट करते हैं ऐसा कुछ अब की बार फैदर हम डालेंगे फाइव और इसको करते हैं कंट्रोल जे कंट्रोल जे और इसको लेकर फिर आते हैं इधर अगर ऐसा देखें रफ रफ एक आइडिया लगाएं तो यह कहां पर होना चाहिए यहां कहीं पर हो जाना चाहिए थोड़ा सा यहां ट्रांस्परेंसी कौन कर लें ताकि आपको एग्जेक्ट आइडिया आए कि जो मेरा एरिया है वह कहां पर है तो इसको मैं सिफ्ट होल्ड अगर के थोड़ा सा स्कॉच कर लेता हूं नोस के जगह पर है और एक दो बार देखना पड़ेगा अपने को क्या है यह एक दम वहां पर रख दिया मैंने इंटर एक बार इसको अप्लाई करेंगे कंट्रोल एस और फिर से माया पर आते हैं माटेरियल एट्रिब्यूट के अंदर जाना है आपको यहां पर जाके फिर अपकी बार मैंने दो एक से वाइस किया ना यह लास्ट वाल लेना है तो अब देखोगे यहां पर थोड़ा थोड़ा देख रहा है पर यहां पर प्रावलम है जिसको हम सॉल्व करें जब यह आउट्पुट नहीं आए आउट्पुट अभी जब हम फाइनल करेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे इनको ऐसा में स्विक्स करके और लाइट वाइ है तो वह सेड़ो अइरिया नहीं चाहिए हम सेड़ो हमारा कुट कर आए गई दर तो यह बहुत एक यह कर सकते हैं हम एक रफ रफ आइडिया लेने के लिए हम क्या करते हैं इस माटेरियल को मैं चेंज कर देता हूं क्योंकि इसका जो रेंडर हम निकालने वाले हैं वह अर मैं इसमें डालने माला हूं यह स्टेंडर्ड सर्फेस सर्फेस शेडर अब यह अब यह आई स्टेंडर्ड सर्फेस और इसके इसमें ले जाकर हम अटेच करेंगे भी फिर से और एक मैं लाइट लगाता हूं कि वह कैसा रियक्ट कर रहा है या फिर क्या होने वाला है इसके लिए मैंने एक स्काइड़ोम लगाया हुआ है एक्स्पोजर थोड़ा सा बढ़ा कर रखेंगे तू के राउंड और यहां पर अर्नॉल्ड का एक फुड़का रेंडर रहा ह पॉइंट वन अग्ट यह है वो रेंडर जो हमको हाथ में मिलने वाला है अब इसको रोटेट करके भी देख सकते हैं तो यहां पर फुड़ा सा डार्क है यह एकदम परफेक्ट है बस ही जो डार्क है यह निकाल देंगे हम तो मेरे हिसाब से काम हो जाए है चलो चलते हैं आगे तो यह जो डार्क है यहां से एकस्पोजर बढ़ागर रखो उसको मैं वन अगर करूँ तो यह औल्मोस्ट हमारे रेंडर से मिल रहा तो इतना करके रखते हैं इससे क्या होगा एक कि रह रफ रफ आइडिया होगा कि जो आउट पूट हमारे हाथ में रहा जीरो कर लो इसको पॉइंट फाइव पॉइंट सेवन इतना तो एक अल्मोस्ट आइडिया आजाएगा आपको कि जो भी यहां पर दीख रहा है वह आसपास ही दीख रहा है है क्यों को थो आगे आते हैं तो आगे आने के लिए तो हमको क्या यह कॉन्यूंत Exodus में लेकर आना यहां पर जा आयुछयार मैं आगा जो करने जा रहा हूं एकदम स्दोर रह त्ली में इसको फाइड़ पहले इसको सभी कर लेते हैं तो यह दोनों लेयर पकड़ना है इसके नीचे जो यह है ना इसको हम थोड़ा सा इरेज करते हैं ताकि पीछे का जो डार्क वाला फील है ना वो निकल जाए एक और बड़ा सा क्लिक कर देंगे ऐसे ठीक फिर उसके बाद हम क्या करेंगे यह हमारा जो टॉप का एरिया है इसको फिलिप कर लो इसको हम इधर लगा देंगे यह हो गया नेक्स्ट आते हैं हम थोड़ा सा आई के पास आई के लिए एक बार रिफरेंस देख लेते हैं है क्या यहां पे एक वेडियेंट है उपर आई लीड जैसा कुछ है और यहां पर डार्क जैसा है हलाकि यह सब लाइट से आजाएगा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है अभी मैं यह जो बता रहा हूं यह टेक्चर बता रहा हूं ना कि सैडिंग और यह से ट्रिंपल से किया गया है सबस्केन सबस्केन स्कैटरिंग ऐसे कुछ करके इसका फुल फॉर्म होता है तो यह स्कीनिंग का सॉप्टर के अंदर है अगर वो डालके आप करना चाहें तो भी कर सकते हैं और यहां पर एक्सिजिएन है ट्राइ करेंगे तो वह हम निकाल देंगे और इसको एक्सिजिए निकाल देता हूं और यहां से यह नोज बगर नहीं चाहिए मेरे को यह स्कीन चाहिए जिसको मैं रियूस करने माला हूं तो एक है तो स्कू कंट्रोल जे कि पिर से कर लेते हैं अभी हमारे पास सिंगल स्कीन है आप इसको पकड़ो और अपने करेक्टर के अंदर इंटर ड मूव तून लो स्वरी इधर गया यह रहा राइट क्लिक करेंगे आप तो इसको देख पाएंगे तो अब आ जाते हैं हम थोड़ा सा फॉर हेड के तरफ कंट्रोल टी इसको मैं रोटेट करके यहां पर कहीं पर लगा देता हूं थोड़ा सा पैंच बड़ा होगा पर चलेगा कोई दिक्कत नहीं इंटर और इसी को कंट्रोल टी इन दोनों को क्या करना है कंट्रोल ली कर देना यह थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस हो सकता आपको लगे पर यह आप एक बार समझ गया तो फिर बागी सब टेक्शिरिंग में आपको ज्यादा मेरक नहीं लगता प्राब्लम होने वाली है और यह बेसिक चीज़ें आप नहीं प्राब्लम होगा अभी यह जो ब्लैक ब्लैक पैंस दीख रहा है इसको भी अटा दो अगर आप वेकॉम और ही ओन वगरे कई बहुत सारे मार्केट में टैब आते हैं वह अगर यूस कर रहे हैं तो थोड़ा सा और आसानी हो जाएगा आपको मैं अभी यह माउस से ही कर रहा हूं करको मेरे पता है ज्यादा कौंपी पेस्टी करना है यह जो ब्लैक पैंच जैसा एक लाइन जैसा था यह मैं कुछ हद तक मैंने उसको निकाल दिया है अभी इन सब के उपर एक लेर ले रहा हूं मैं अब उस लेर पे मैं क्या करूंगा फिर से मैं और यहां पर भी कर सकते हों इस जगये सब्सक्राइब कर सकते होँ और यह क्या ऐपर के तो नहीं होगा और यहां जहां ग्रेडियन्ट है उसको टदो है एक दम मिल जाना चाहिए ऐसे यह आपका मिल गया आप क्या करेंगे हम यहां पर हमने इतने एरिया पर कुछ किया हुआ है तो यह कि आपके और यह जो मैंने कर दिया ना कहीं तो गलत है तुछे मैंजिक बैंड टूल लेंगे अभी आता हूं मैं इंस सबको बंद करो है और यहाँ पर क्या हो गया है कि हम ने मेन बेस पर ये फ्री नहीं रखा मैंने बेस कलर के कर दिया है क्रों है अब भी ये सेलेक्ट करते है है कोि कह दों करतेinya का तो मैं कॊ आगा न कलिए कर पर ये एब चमक्राइब अब और है इसको जाएंगे फिल्टर के अंदर नॉइस के अंदर एड़ नॉइस थोड़ा सो वह स्कीन का फील देने के लिए इसको अराउंड टेन के असपास रखो और सेम यही चीज हम ऊपर भी करने वाले हैं इसको भी बंद रखते हैं तो इस पे भी हम जाएंगे फिल्टर नॉइस एड़ नॉइस वो डिपॉल्ट सेट है हम आ जाते हैं थोड़ा सा डीटेलिंग के तरह थोड़ा ज्यादा हो गया तो इसको मैं कंट्रोल जेट कर रहा हूं अभी देखते हैं कितना है नॉइस तो नॉइस होना चाहिए मेरे हिसाप से 5-7 के असपास एकदम बहुत मामूली सा थिरी रखते हैं और इस पे भी थिरी डाल दूँए एड़ नॉइस लेयर आउन करो नॉइस एड़ नॉइस तो यह हमने कर दिया अभी इन सब लेयर को अन करेंगे अभी नेखते हैं अभी क्या चल रहा है तो अल्मोस्ट हम उसके आस-पास है अभी हमको कहा करना ग्रेडियंट देना ग्रेडियंट मतलब कि अभी जैसे मैं आ तो थोड़ा सा पेंट कर सकते हो ताकि लाइटिंग में ज्यादा प्रॉब्लम ना हो और नहीं भी करोगे ज्यादा बड़ा यसू नहीं है उसका दूसरा यहां पर आपको इसका डार कलर चाहिए थोड़ा सा क्यूं इस तरीके से आप इसको करोगे कंट्रोल डी यहां पर प्लस थोड़ा सा डार्क होना चाहिए जैसा आई के चारो तरप रहता ना हमारा ऐसा कुछ यह कीए और इसका डार्क पिक करने के लिए अच्छा होगा कि हम यहां से पिक करें तो ज्यादा बेस्ट रिजल्ट मिलेगा आपको और ठोल्ड करके जैसे यह डार्क वाल एरिया है तो यह होना चाहिए इस नए लेयर पर यहां पर क्लिक करना आपको एक दो बार कर दो ऐसे फड़ासे ग्रेडियन्ट आ जाएगा और यहां पर भी ऐसा कुछ होना चाहिए तो झाल